Hello friend, this is Preeti and welcome to RP classes. आज हम करेंगे एक्सरसाइज 3.2 का सेकंड क्वेश्चन, जिसमें कहता है कि अनुपातों ए वन बटे ए टू, बी वन बटे बी टू और सी वन बटे सी टू की तुलना करके ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेदित करती हैं या समांतर हैं या संपाती हैं। ठीक है, तुलना करके हमें ज्ञात करना है कि ये प्रतिच्छेद करती हैं या समांतर हैं या संपाती हैं। ठीक है, ये क्वेश्चन शुरू करने से पहले हमें थोड़ा सा जानना है इनके बारे में कि क्या प्रतिच्छेदित रेखाएं कब होती हैं, संपाती रेखाएं कब होती हैं, समांतर रेखाएं कब होती हैं। ठीक है, यानी ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के। सबसे पहले हमें जो ये समीकरणें दी गई हैं, दो समीकरण दी गई हैं, इनमें हमें मान निकालने हैं, तुलना करके हमें मान निकालने हैं किसके, A one, B one, C one, A two, B two और सी टू के। ठीक है, मान निकाल के हमें देखना है कि वो ए वन बटे ए टू, ए वन के बटे ए टू करेंगे और बी वन के बटे बी टू करेंगे। अगर वो दोनों बराबर नहीं है आपस में तो इसका मतलब वो रेखाएं क्या है, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं हैं। ठीक है, उसका हल क्या होगा, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं। अगर ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के बराबर है सी वन बटे सी टू के, तो इसका मतलब वो क्या है, संपाती रेखाएं होंगी। और इसी प्रकार अगर ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के पर नहीं है बराबर किसके, सी वन बटे सी टू के, तो इसका मतलब वो किस कैसी होंगी, समांतर रेखाएं होंगी। ठीक है, करेंगे इस क्वेश्चन को। इसमें जो ये पहली समीकरण दी हुई है इसको मानेंगे हम पहली समीकरण और ये है दूसरी समीकरण। ठीक है, इन दोनों समीकरणों की तुलना हम करेंगे। जो हमारा व्यापक रूप है कि इसका रैखिक समीकरण का जो हमारा व्यापक रूप है वो क्या है, लिखेंगे हम कि समीकरण एक और दो की तुलना क्रमशः जो हमारा व्यापक रूप है कौन सा, A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो और A two X plus B two Y plus C two is equal to zero से करने पर इन दोनों की तुलना इस जो हमारा व्यापक रूप है रैखिक समीकरण का उससे अगर तुलना करते हैं तो देखो तुलना में क्या आता है, क्रमशः लिखा है यानी कि पहली को पहली से करेंगे और दूसरे वाले को दूसरे से करेंगे। ठीक है, यहाँ पे x के साथ क्या है, ए वन है, ए वन का मान यहाँ कितना आया, पाँच आया, क्योंकि x के साथ यहाँ क्या है, पाँच है, यहाँ x के साथ क्या है, ए वन है, यानी कि ए वन का मान कितना आया, पाँच आया। ऐसे ही हम दूसरा करेंगे, यहाँ बी वाई के साथ क्या है, बी वन है, यहाँ वाई के साथ क्या है, माइनस के चार है, यानी कि बी वन का मान कितना आया, माइनस के चार। ऐसे ही सी वन, यहाँ सी वन है, ठीक है, ये क्या है, आठ है, यानी सी वन का मान कितना आया, आठ आया। ठीक है, ऐसे ही दूसरी की तुलना करेंगे, ये हमारी है दूसरी, ए टू किसके साथ है, एक्स के साथ है, यहाँ एक्स के साथ क्या है, सात है, यानी कि ए टू का मान कितना आया, सात आया। ऐसे ही बी टू का मान कितना आया, वाई के साथ कौन है, सिक्स है, यानी बी टू का मान आया सिक्स। और सी टू के साथ सी टू के का सी टू का मान क्या है हमारा, माइनस के नौ, यानी कि माइनस के नौ। आ गई हमारी सारी वैल्यूज। अब हमारा मेन काम क्या है देखने के लिए हमें ये क्या करना पड़ेगा, ए वन के बटे ए टू करना पड़ेगा। यहाँ ए वन है, ये ए टू है, लिखेंगे ए वन बटे ए टू बराबर ए वन का मान कितना है, पाँच है, ए टू का मान कितना है, सात है। ठीक है, अब आगे करेंगे क्या, बी वन बटे बी टू देखेंगे हम, बी वन के बटे क्या है, बी टू है, बी वन कितना है, माइनस के चार, और बी टू कितना है हमारे पास छः, इनको काटेंगे, दो दूनी चार, दो तीन छः, मान क्या आया माइनस के दो बटे तीन। अब यहाँ देखो ए वन बटे ए टू क्या है, पाँच बटे सात, बी वन बटे बी टू क्या है, माइनस के दो बटे तीन, यानी ये दोनों आपस में बराबर नहीं है। अगर ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है किसके, बी वन बटे बी टू के, तो इसका मतलब ये क्या है, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं। इन्होंने कहा था कि इनकी क्या करके तुलना करके ज्ञात कीजिए कि ये कि ये प्रतिच्छेदित करती रेखाएं हैं, समांतर हैं, संपाती हैं। तो हमने इनकी तुलना की, इनकी वैल्यूज निकाली और इनकी तुलना की, तो हमने क्या देखा कि ए वन बटे ए टू बराबर नहीं है बी वन बटे बी टू के, तो इसका मतलब ये क्या है, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं। लिखेंगे हम कि अतः रेखाएं एक तथा दो क्या है, प्रतिच्छेदित करती रेखाएं हैं। ठीक है, ऐसे ही हमारा है सेकंड पार्ट, इसमें भी क्या करेंगे हम, इसको रखेंगे समीकरण एक, इसको हमने दिया समीकरण दो का नाम। अब हम इन दोनों समीकरणों की तुलना करेंगे, जो हमारा व्यापक रूप है रैखिक समीकरण का वो क्या है, लिखेंगे हम कि समीकरण, समीकरण एक और दो की तुलना क्रमशः किससे करेंगे, व्यापक रूप क्या है, A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो और A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो से करने पर, से करने पर हमारा क्या आता है, ए वन के साथ क्या है एक्स है, यहाँ नौ के साथ क्या है एक्स है, यानी ए वन का मान कितना आया नौ आया, बी वन के साथ क्या है वाई है, तीन के साथ क्या है वाई है, यानी बी वन का मान कितना आया हमारे पास तीन आया, सी वन का मान ऐसे ही हमारे पास कितना आया बारह आया। ठीक है, अब अगली समीकरण की बात करेंगे, अठारह एक्स, यहाँ ए टू एक्स यानी ए टू का मान कितना आया अठारह, यहाँ सिक्स वाई, यहाँ बी टू वाई यानी कि बी टू का मान कितना आया सिक्स आया, यहाँ क्या है चौबीस, यहाँ क्या है सी टू यानी सी टू का मान कितना आया हमारा चौबीस आया। आगे सबकी वैल्यूज। अब हमें क्या करना है, देखना है कि ये क्या है क्या नहीं। ऐसे ही हम करेंगे तो ए वन बटे ए टू, ए वन कितना है नौ है, ए टू कितना है हमारा अठारह है, नौ एकम नौ, नौ दूनी अठारह, यानी कि ए वन बटे ए टू का मान आया एक बटे दो। अब करेंगे हम बी वन बटे बी टू, बी वन बटे बी, बी वन क्या है हमारे पास तीन है, बी टू क्या है हमारे पास छः है, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः, एक बटे दो। अब करेंगे सी वन बटे सी टू, सी वन क्या है हमारे पास बारह है और सी टू क्या है हमारे पास चौबीस है, दो बारह एकम बारह, बारह दूनी चौबीस यानी एक बटे दो। हमने क्या देखा, ए वन बटे ए टू कितना आया एक बटे दो, बी वन बटे बी टू कितना है एक बटे दो, सी वन बटे सी टू कितना है एक बटे दो। इसका मतलब ये तीनों आपस में क्या है बराबर हैं। अगर ये आपस में बराबर हैं तो इसका मतलब ये क्या है संपाती रेखाएं हैं। ठीक है, इसका मतलब ये जो दो समीकरणें हैं ये क्या है संपाती रेखाएं हैं। लिखेंगे हम कि ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के बराबर है सी वन बटे सी टू के, अतः रेखाएं एक तथा दो संपाती हैं। ठीक है, अब करेंगे हम थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में हमें ये जो दो समीकरणें दी गई हैं इसको मान लिया हमने पहली समीकरण और इसको कह दिया दूसरी समीकरण। वह वैसे ही करेंगे कि क्या समीकरण, समीकरण एक तथा दो की तुलना क्रमशः A one X plus B one Y plus C one बराबर जीरो तथा A two X plus B two Y plus C two बराबर जीरो से करने पर। इससे पहले हम अपना फर्स्ट चैप्टर और सेकंड चैप्टर कंप्लीट कर चुके हैं और तीन पॉइंट दो तक हमने जितना किया है वो कर चुके हैं। ठीक है, अगर आपने वो सब नहीं देखा तो आप हमारी प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। ठीक है, अब हम करेंगे इसकी तुलना। ए वन एक्स यानी कि सिक्स एक्स यानी ए वन की वैल्यू कितनी आई सिक्स आई, बी वन की वैल्यू कितनी आई माइनस के थ्री आई और सी वन की वैल्यू कितनी आई दस आई। ऐसे ही दूसरी जो समीकरण है उसकी तुलना करेंगे। ए टू की वैल्यू क्या आई दो आई, बी टू की वैल्यू क्या आई माइनस के एक आई और सी टू की वैल्यू क्या आई हमारे पास नाइन आई। ठीक है, आगे हमारी सारी वैल्यूज। अब हम करेंगे ए वन बटे ए टू, यानी करके देखते हैं क्या ए वन बटे ए टू बराबर है बी वन बटे बी टू के। ए वन कितना है सिक्स है, ए टू कितना है हमारे पास टू, दो एकम दो, दो तीन छः यानी कि तीन बटे एक। अगला है हमारे बी वन बटे बी टू, बी वन क्या है हमारे पास माइनस के थ्री है और बी टू क्या है हमारे पास माइनस के वन, माइनस से माइनस कैंसिल यानी कि तीन बटे एक। अगला है हमारे पास सी वन बटे सी टू, सी वन क्या है हमारे पास दस है और सी टू क्या है हमारे पास नौ, ये आपस में कटते नहीं तो दस बटे नौ। इसका मतलब क्या देखा हमने कि ए वन बटे ए टू तीन बटे एक है, बी वन बटे बी टू तीन बटे एक है, सी वन बटे सी टू क्या है दस बटे नौ है, यानी ये दोनों तो आपस में इक्वल हैं लेकिन ये आपस में इक्वल नहीं है। लिखेंगे हम कि ए वन बटे ए टू बराबर है किसके, बी वन बटे बी टू के, पर नहीं है बराबर किसके, सी वन बटे सी टू के। अगर ये दोनों आपस में बराबर हैं पर तीसरा बराबर नहीं है तो इसका मतलब ये क्या है, ये जो दो समीकरणें दी गई हैं ये क्या है, समांतर रेखाएं हैं। लिखेंगे हम, अतः रेखाएं एक तथा दो क्या है, समांतर हैं। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thank you.